27 जून 1976 Ben Gurion international airport, Tel Aviv, Israel. रात के 11 बजे एयर फ्रांस की Airbus A three hundred B four two zero three Israel शहर तेल अवीव से ग्रीस की राजधानी एथेंस के लिए उड़ान भरती है। विमान में कुल 246 मुसाफिर और 12 क्रू मेंबर सवार थे। ज़्यादातर मुसाफिर यहूदी और इजराइल नागरिक थे। एथेंस इंटरनेशनल एयरपोर्ट रात साढ़े बारह बजे। करीब डेढ़ घंटे की उड़ान के बाद प्लेन एथेंस पहुंचता है। अब विमान को यहां से पेरिस के लिए उड़ान भरना था। एथेंस में विमान में अट्ठावन और मुसाफिर सवार होते हैं। इन्हीं अट्ठावन मुसाफिरों में से वो चार आतंकवादी भी थे जिन्हें इस प्लेन को हाईजैक करना था। इन चार आतंकवादियों में से दो फिलिस्तीनी लिबरेशन गुट से थे, जबकि बाकी दो जर्मन के रेवोल्यूशनरी सेल से जुड़े थे। रात ठीक साढ़े बारह बजे विमान के टेकअप करते ही अचानक चारों प्लेन को हाईजैक कर लेते हैं। इनमें से एक आतंकवादी कॉकपिट में घुस जाता है और को पायलट को बाहर निकालकर खुद उस सीट पर बैठ जाता है। पायलट और सभी मुसाफिर अब उनके कब्जे में थे। प्लेन पर कब्जा करने के बाद हाईजैकर्स पेरिस की बजाय विमान को लीबिया के शहर बेंगहाजी ले जाते हैं। बेंगहाजी में विमान में ईंधन भरा जाता है। इस दौरान अपहर्ता विमान में सवार ब्रिटेन में पैदा हुई एक इजराइल महिला को बीमार होने की वजह से रिहा कर देते हैं। बेंगहाजी में करीब सात घंटे तक रुकने के बाद विमान एक बार फिर उड़ान भरता है। हाईजैकर्स के इशारे पर इस बार विमान का रुख अफ्रीका देश युगांडा की तरफ से था। 28 जून 1976 दोपहर तीन बजकर पंद्रह मिनट पर entebbe एयरपोर्ट युगांडा। अब मामला सचमुच खतरनाक हो गया था, क्योंकि युगांडा की जिस सरजमीन पर विमान उतरा गया था, खुद वहां का तानाशाह ईदी अमीन इन फिलिस्तीनी का आतंकवादियों के समर्थन में खड़ा था। और इससे पहले कि इजराइल कुछ सोच पाते, आतंकवादियों के समर्थन में युगांडा की आर्मी ने entebbe एयरपोर्ट को चारों तरफ से घेर लिया। मकसद था किसी भी रेस्क्यू ऑपरेशन को शुरू होने से पहले ही खत्म कर देना। entebbe एयरपोर्ट पर युगांडा की सेना के करीब 100 जवान मौजूद थे, जिन्होंने पूरे एयरपोर्ट को चारों तरफ से घेर चुके थे। इसके बाद विमान से एक एक कर सारे मुसाफिरों को नीचे उतारा जाता है और उन्हें एयरपोर्ट के ही उस ट्रांजिट हॉल में ले जाता है जो फिलहाल इस्तेमाल में नहीं था। अब तक करीब 24 घंटे गुजर चुके थे और विमान के हाईजैक होने की खबर दुनिया भर में फैल चुकी थी।
इस पूरी हाईजैकिंग की जानकारी न सिर्फ ईदी अमीन को था, बल्कि अपहरणकर्ताओं को उसका खुला समर्थन भी था। कहते हैं कि ईदी अमीन हर रोज खुद एंटेबे एयरपोर्ट आते थे और कैसे सुरक्षा दे रहे हैं उसके बारे में भी देखते थे। 28 जून 1976 एंटेबे एयरपोर्ट युगांडा। विमान हाईजैक करने के बाद पहली बार हाईजैकर्स ने अपनी मांग रखी। हाईजैकर्स का मकसद था इजराइल की जेल में बंद 40 फिलिस्तीनी आतंकवादियों को छुड़ाना। इसके अलावा आतंकवादी कीनिया, फ्रांस, स्विट्जरलैंड और वेस्ट जर्मनी की जेल में बंद अपने तेरह और साथियों की भी रिहाई चाहते थे। कुल 53 आतंकवादियों की रिहाई के साथ साथ उन्होंने 5 मिलियन अमेरिकी डॉलर की भी मांग रखी। मांग ना माने जाने पर आतंकवादियों ने बंधक बनाए गए यात्रियों को 1 जुलाई 1976 की सुबह से एक एक कर मार डालने की धमकी दी। यानी इजराइल सरकार को मांगे मानने के लिए सिर्फ 48 घंटे का वक्त दिया गया था। 29 जून 1976 एंटेबे एयरपोर्ट युगांडा। युगांडा की सेना एयरपोर्ट के ट्रांजिट हॉल में कैद मुसाफिरों को दो ग्रुप में बांट देते हैं। जितने गैर इजराइल नागरिक थे उन्हें एयरपोर्ट के ही वेटिंग हॉल में ले जाकर कैद कर दिया जाता है, जबकि एयरफोर्स क्रू के 12 मेंबर और कुल चौरानबे इजराइल नागरिकों को एक साथ उसी ट्रांजिट हॉल में कैद रखा जाता है। 30 जून 1976 एंटेबे एयरपोर्ट युगांडा। मांगे माने जाने की मोहलत का आखिरी दिन खत्म होने जा रहा था। इसी बीच हाईजैकर्स गैर इजराइल बंधकों में से 48 यानी 48 मुसाफिरों को रिहा कर देते हैं। इनमें से ज़्यादातर बुजुर्ग और बीमार थे। इन सभी मुसाफिरों को एक स्पेशल विमान से पेरिस भेज दिया जाता है। 1 जुलाई 1976 एंटेबे एयरपोर्ट युगांडा। हाईजैकर्स की दी गई मोहलत खत्म होने से पहले इजराइल सरकार ने हाईजैकर्स तक पैगाम भिजवाया कि वो बातचीत के लिए तैयार है, पर उन्हें कुछ और मोहलत दी जाए। हाईजैकर्स ने इजराइल सरकार की बात मान लेते हैं और मांगे मानने की डेडलाइन 4 जुलाई उन्नीस सौ चौहत्तर यानी 4 जुलाई 1976 की दोपहर तक बढ़ा देते हैं। इतना ही नहीं, इसी के कुछ घंटा बाद वो सौ और गैर इजराइल नागरिकों को रिहा कर देते हैं। इन सभी लोगों को भी स्पेशल विमान से पेरिस भेज दिया जाता है। अब एंटेबे एयरपोर्ट के ट्रांजिट हॉल में सिर्फ चौरानवे यानी 94 इजराइल नागरिक, फ्रांस के 10 युवा मुसाफिर और एयरफोर्स के 12 क्रू मेंबर यानी कुल 116 यानी 116 मुसाफिर बचे थे। इजराइल की सरकार के लिए ये वक्त बेहद मुश्किल भरा था, क्योंकि ना तो वो अपने नागरिकों और फ्लाइट के क्रू मेंबर्स को इस तरह मौत के मुंह में धकेल सकते थे, ना ही वो आतंकवादियों की मांग मान सकते थे, क्योंकि इजराइल सरकार का ये उसूल रहा है कि वो किसी भी कीमत पर आतंकवादियों से डील नहीं करेंगे।
मगर इजराइल से इतनी दूर वो भी अपने दुश्मन मुल्क में घुसकर कैसे अपने नागरिकों को छुड़ाए, ये काम लगभग नामुमकिन सा था। हाईजैकर्स की दी गई मोहलत नज़दीक आती जा रही थी। इजराइल सरकार ने इस दौरान अपने मित्र अफ्रीकी देशों और दुनिया के बाकी मुल्कों में से ईदी अमीन पर दबाव डालकर बंधक को रिहा करवाने की तमाम कोशिश की, मगर बात नहीं बनी। हालांकि बातचीत के साथ साथ ही इजराइल सरकार रेस्क्यू ऑपरेशन के जरिए बंधकों को रिहा करने की टेक्निक पर भी काम कर रही थी। 3 जुलाई 1976 इजराइल बंधकों की रिहाई के रास्ते बंद थे, लिहाजा 3 जुलाई की शाम साढ़े छः बजे इजराइल कैबिनेट ने आखिरी फैसला लिया। फैसला रेस्क्यू मिशन था। ब्रिगेडियर जनरल डन सोमरन को ऑपरेशन का कमांडर बनाया गया। प्लान बेहद जोखिम भरा था, क्योंकि ये दुनिया के किसी भी एयरपोर्ट पर अब तक का सबसे बड़ा और खतरनाक रेस्क्यू ऑपरेशन था। इजराइल कमांडोज को ये मिशन बिजली की तेजी से पूरा करना था, इसलिए इसे ऑपरेशन को नाम दिया गया था operation thunderbolt. इस दौरान इजराइल खुफिया एजेंसी मोसाद लगातार अपना काम कर रही थी। रिहा किए गए गैर इजराइल बंधकों से बातचीत के बाद मोसाद एंटेबे एयरपोर्ट और उसके उस हिस्से के बारे में तमाम अहम जानकारी जुटा चुकी थी जहां बंधकों को रखा गया था। उसके साथ ही हाईजैकर्स और युगांडा सेना की सही सही तादाद भी पता लगा चुका थी। इसी बीच मोसाद को पता चला कि 1960 और 1970 के दौरान इजराइल की एक कंस्ट्रक्शन कंपनी ने अफ्रीकी के कई देशों में बहुत सी इमारतें बनाई थी। यहाँ तक कि युगांडा के एंटेबे एयरपोर्ट का वो टर्मिनल भी उसी कंपनी ने बनाया था। कंपनी के जिस इजराइल इंजीनियर ने वो टर्मिनल बनाया था, उसकी मदद से मोसाद ने उस जगह का पूरा नक्शा बना लिया जहां बंधकों को रखा गया था। 3 जुलाई 1976 शर्म अल शेख इजराइल। प्लान के मुताबिक 100 यानी 100 इजराइल कमांडो की एक टीम इजराइल एयरफोर्स के पाँच C one three zero Hercules transport विमान से शर्म अल शेख एयरपोर्ट से युगांडा के एंटेबे के लिए उड़ान भरते हैं। इन खास विमानों में काले रंग की एक मर्सिडीज कार और लैंड रोवर कारें भी थी। दरअसल मोसाद ने पता लगाया था कि ईदी अमीन काले रंग की मर्सिडीज का कार का शौकीन है और हमेशा उसी कार में बाहर निकलता है, जबकि उसके साथ खास सुरक्षा दस्ता लैंड रोवर कार में होता है। तरकीब ये थी कि एयरपोर्ट पर उतरने ही उन्हें कारों में टर्मिनल की तरफ कूच किया जाएगा, ताकि युगांडा की सेना को लगे कि ईदी अमीन का काफिला है और वो आसानी से टर्मिनल में दाखिला हो सके। लेकिन खामोशी के साथ एंटेबे एयरपोर्ट पर पाँच-पाँच प्लेन को लैंड करना आसान नहीं था। युगांडा की एयर स्पेस में चोरी छुपी घुसना था बिना एंटेबे एयर ट्रैफिक कंट्रोल की जानकारी के, और ये तभी मुमकिन था जब विमान बेहद कम ऊंचाई पर उड़े 30 मीटर यानी 100 फीट यानी 100 फीट से ज़्यादा की ऊंचाई पर नहीं। इजराइल एयरफोर्स के पांच कार्गो विमान के साथ दो बोइंग 707 विमान ने भी उड़ान भरी। पहला बोइंग जिसमें मेडिकल टीम मौजूद थी और नैरोबी एयरपोर्ट पर रुका गया, जबकि दूसरे बोइंग को बंधकों को वापस लाने के लिए एंटेबे एयरपोर्ट पर ही उतरना था। 3 जुलाई 1976 entebbe एयरपोर्ट युगांडा, रात 11 बजे। ठीक यही वक्त था जब इजराइल एयरफोर्स के पांच विमान बेहद नीची उड़ान भरते हुए और एंटेबे एयरपोर्ट के ट्रैफिक कंट्रोल को धोखा देते हुए रनवे पर उतर पड़ते हैं। रात के अंधेरे में पांच विमान को एयरपोर्ट पर कुछ इस तरह उतारा गया था कि वहां मौजूद युगांडा आर्मी और आतंकवादियों को खबर तक नहीं लगी। विमान का कार्गो द्वारा पहले से खुला था। एक एक कर मर्सिडीज और लैंड रोवर कार में रनवे पर उतर जाते हैं। उनमें पहले से ही कमांडो बैठे थे। सौ इजराइल कमांडो की इस क्रैक टीम को तीन हिस्सों में बांटा गया था। इसमें से एक टीम को एयरपोर्ट के टर्मिनल में बंधक बनाकर रखे गए मुसाफिरों को छुड़ाने का काम सौंपा गया, जबकि दूसरी टीम को एयरपोर्ट के रनवे पर घात लगाकर बैठे युगांडा की आर्मी और आतंकवादियों का मुकाबला करना था और तीसरी टीम की जिम्मेदारी थी छुड़ाए गए मुसाफिरों को साथ लाए खाली जहाज में बैठाना था। इमारत में घुसते ही गोलियां चलनी शुरू हो गई। इजराइल कमांडो माइक पर इंग्लिश और हिब्रू में चिल्ला रहे थे कि हम इजराइल सैनिक हैं, लेट जाओ लेट जाओ। कमांडो ने तीन अपहरणकर्ताओं को गोली मार दी। तभी एक उन्नीस साल फ्रेंच लड़का खड़ा हो गया। कमांडो ने उसे अपहरणकर्ता समझकर गोली मार दी। इसके अलावा दो और बंधक भी क्रॉस फायरिंग में मारे गए। कमांडो को देखकर तीन अपहरणकर्ता एक दूसरे कमरे में छिप गए, मगर इजराइल कमांडो ने उस कमरे में ग्रेनेड फेंक फेंके और गोलियां की बिछड़ करके मार दिए। इजराइल कमांडोज ने अपने इस प्लान को बखूबी निभाया। सबसे पहले उन्होंने बंधकों को अपने घेरे में लिया। दूसरी टीम युगांडा की सेना पर टूट पड़ी। महज आधे घंटे के अंदर सभी हाईजैकर्स को खत्म कर यात्रियों को सुरक्षित प्लेन तक पहुंचा दिया। इस पूरी कार्रवाई का जायजा हवाई अड्डे के ऊपर चक्कर काट रहे एक पांचवीं हवाई जहाज में बैठे ऑपरेशन के कमांडर जनरल एडम खुद ले रहे थे। इस ऑपरेशन में सात हाईजैकर्स और युगांडा की सेना के 48 यानी 48 जवान मारे गए, जबकि एयरपोर्ट पर खड़े युगांडा के करीब 30 यानी 30 विमानों को भी जाते जाते इजराइल कमांडो ने तबाह कर दिया ताकि कोई उनका पीछा ना कर सके। क्रॉस फायरिंग में तीन इजराइल बंधकों की भी मौत हो गई, जबकि पांच कमांडो घायल हुए। ऑपरेशन में इजराइल यूनिट कमांडो यूनतम नेतन्याहू की भी मौत हो गई।
यूनतम नेतन्याहू इजराइल के मौजूद प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू के बड़े भाई थे। इस पूरे ऑपरेशन के दौरान मोसाद को सिर्फ यही एक जान का नुकसान हुआ, हालांकि 10 कमांडो घायल भी हुए। विदेशी जमीन पर मोसाद का ये पूरा ऑपरेशन महज तिरपन मिनट यानी 53 मिनट चला और जिसमें से 30 मिनट यानी 30 मिनट तक कमांडो कार्रवाई चली। युगांडा के तानाशाह ईदी अमीन के लिए ये खून का घूंट पीने जैसा था। उससे यकीन ही नहीं हुआ कि कोई उनके देश में घुसकर अपने नागरिकों को छुड़ा कर ले जा सकता है।
I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तब तक के लिए आप सभी को मेरी तरफ से जय हिंद।